Good evening to everyone. Good evening बच्चों, welcome to this PYQ series 7 on the channel English by Janmesh sir. So कैसे हैं सब बच्चे? How are you? Hope you are well. Ji Rajesh, Reena, Neelam, very good evening बच्चों। तो सभी बच्चे क्लास में लाइव आ जाएं। बच्चों क्लास आपकी लाइव हो चुकी है, so be live in the class. और चलिए शुरुआत करते हैं अपने एक नए सेशन की based on previous years questions. Ji Vimal, Seema, Reena, Rajesh, Neelam, Seema, Pinky, Jyoti, Sabiya, Alok, Heena, Reena, बहुत अच्छे बच्चों। तो चलिए सभी बच्चे लगभग पहुंच गए, तो अपनी शुरुआत करते हैं और ये लेते हैं बच्चों सबसे पहला question. Question number 1 is the main theme of most of the Galsworthy's essays. Galsworthy के एसे की सबसे बड़ी थीम क्या है? कौन सी थीम है? Family history, fraternity, family history, fraternity, social problem या फिर बच्चों रोमांस। सी आंसर करें। ओके ज्योति, रिया, रीना, हीना, बहुत अच्छे बच्चों, वेरी गुड। अच्छा लग रहा है कि आप अच्छा आंसर करें, बाकी सब बच्चे भी आंसर करें, जुड़ जाएं सब बच्चे, फटाफट जुड़ जाएं सब बच्चे। जी बच्चों करेक्ट बात है जी। अनम, राजेश, बहुत अच्छे, Neelam, Heena, very good, Sona, good evening. तो बच्चों बिल्कुल सही है, ये आंसर है आपका C, it is social problems of his time, है ना, यानी कि वो जेल रिफॉर्म्स हो या फिर सोशल रिफॉर्म्स हो या बच्चों अदर थिंग्स हो, इन सब पे इनका फोकस है। क्वेश्चन नंबर 2 पे आते हैं। John Galsworthy style is remarkable for. Galsworthy का जो बच्चों स्टाइल था वो किसके लिए रिमार्केबल था? Its strength and elasticity, its powerful sweep, brilliant illustrations, या फिर its deep psycho, psychological analysis, या फिर all of the above. Okay Akhilesh, very good, बच्चे पकड़ पा रहे हैं सारी चीजों को, बिल्कुल सही है, आंसर सही है आपका बच्चों, ये डी आंसर जाएगा, exactly it is all of the above. तो ये सारी चीजें हमें कहां पे मिलती हैं? गैल्सवर्दी के स्टाइल में। करेक्ट बच्चों, बहुत अच्छे। चलो तैयारी बढ़िया हो रही है, इसका मतलब सब बच्चे तैयार हैं जी। नीतू, वीना, ज्योति, रीना, बहुत अच्छे बच्चों। क्वेश्चन नंबर 3 लाते हैं और देखते हैं which of the following does not belong to Galsworthy's 3 trilogies. जो 3 ट्रायोलॉजीज उन्होंने लिखी थी, है ना, वो क्या मतलब उनमें से कौन सी इनमें से नहीं है? नॉट पे आपको फोकस करना है बच्चों। जी Pinky, good evening, very good evening. तो बच्चों क्या आंसर रहेगा इसका? Man of property, Forsyte saga, modern comedy, end of the chapter. Okay कुछ बच्चे डी कह रहे हैं, रिया डी कह रही हैं, नीलम डी कह रही हैं, ठीक है जी। बाकी बच्चे बताते रहे क्या आंसर होगा, what should be the answer. Okay okay okay, ठीक है बच्चों, ऑल राइट, मीना डी। देखो बच्चों ध्यान से, ये जो लिखा है man of property, this is the very first novel by him, it is the very first novel by him. समझ रहे हैं बात को? तो पहले वाला नोवेल है इनका मैन ऑफ प्रॉपर्टी, जबकि प्ले अगर हम कहें तो प्ले क्या है बच्चों? Silver box. याद आ रही है बात? हमने कल भी, कल परसों भी क्वेश्चन इस पे किया है। तो इसमें से तीनों में से, चारों में से हम देखें तो ए आंसर जाएगा, बाकी तीन आपके क्या हैं? These are the trilogies. Getting बच्चों? तो आंसर आपका ए जाएगा। कह रहा है नोट, नोट वाली कंडीशन पे आप फोकस करेंगे, राइट बच्चों? अगले क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट देखते हैं। John Galsworthy was born in the year, ये किस साल में जन्म हुआ था? हाँ ये ट्रायोलॉजी में नहीं है नीलम, बिल्कुल बात है। हाँ नोट पे फोकस करना है सब बच्चों को, है ना जी। सोना ने बी कहा है 1867, ओके। बाकी बच्चे बताएँ, जॉन गैल्सवर्दी कब पैदा हुए थे? 1933 में उनकी डेथ होती है बच्चों, है ना। तो पैदा कब होते हैं? English राइटर हैं, सबसे पहले यह पता है सब बच्चों को। और 1932 में इनको बच्चों क्या मिला था? He got the Nobel prize 1867। बहुत अच्छे, सभी बच्चों ने करेक्ट जवाब दिया है, इट इज बी, 1867 टू 1933, करेक्ट बच्चों, बहुत अच्छे। Good evening explore, very good evening. ठीक है बच्चों, सबिया बिल्कुल ठीक है। हाँ फोर्टीन अगस्त, ठीक है सीमा, अखिलेश बहुत अच्छे। अगला क्वेश्चन है बच्चों, in Galsworthy justice, in Galsworthy justice, justice जो उनका वर्क था, है ना, फाल्डर, याद आ रहा है आपको। The law is what is majestic edifice sheltering all of us, each stone of which rests on another, has been said by, ये किसने कहा है? कैशियर ने, लॉयर ने, मैनेजर ने या बच्चों जज ने? तो आंसर क्या होगा आपका? Tell me what should be the answer of you. तो बच्चों आपका आंसर यहां पे क्या बनेगा? ओके ओके, बाय जज, एग्जैक्टली बच्चों ये आंसर हमारा डी आएगा, ये जज के वर्ड्स हैं। बहुत अच्छे, करेक्ट बात है, सभी ने करेक्ट आंसर दिया है। हीना, पिंकी, संध्या, रिया, एक्सप्लोर, नीलम, बहुत अच्छे बच्चों। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Who among the following note is not a Roman satirist. देखो क्या लिखा है, नोट कह रहा है, यानी बाकी सब रोमन सेटायरिस्ट हैं बच्चों। तो आंसर क्या आएगा आपका? हाँ जी बताइए, कौन सा इनमें से रोमन सेटायरिस्ट नहीं है? क्वेश्चन ये है आपका जी। ओके, रिया ने कहा है ए, ओके ठीक है। क्विंटिलियन डी, नीलम ने डी कहा है, ज्योति, सीमा ए कह रहे हैं, साक्षी ने डी कहा है। बच्चों डी है, बाकी तीनों आपके कौन है? रोमन सेटायरिस्ट हैं। ये कौन है? एथेंस से है, एथेंस, है ना। And he is not basically a satirist, वो सेटायरिस्ट है भी नहीं, he is not a satirist, right बच्चों। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर 7।
To which school do, uh, does John Donne, George Herbert and Andrew Marvell, ध्यान से देखेंगे, John Donne, George Herbert and बच्चों तीसरा नाम है एंड्रू मार्वेल, ये बिलोंग करते हैं। जी बच्चों बताइए किससे बिलोंग करते हैं? मेटाफिजिकल, वेरी गुड बच्चों, ये मेटाफिजिकल है। देखो मैंने आपको कैसे बताया था, मैंने आपको बताया था कि अब्राहम की काऊ, अब्राहम, अब्राहम काउले, यानी कि अब्राहम की काऊ है ना, वोल के ऊपर से यानी वॉलर कहां कूद गई, किसके ऊपर कूद गई? जॉन डन के ऊपर, है ना, जो कहां बैठे थे? मार्वेल पे, है ना, और वो एकदम से चेंज हो गए, किसमें बदल गए? हर्बर्ट में। याद आ रही है बच्चों? तो ये सारे के सारे आपके कौन है? All the, uh, all these are the metaphysicals, है ना बच्चों। और मेटाफिजिकल जो वर्ड था एज अ डेरिजियन यूज किया गया था, एज अ डेरिजियन यूज किया गया था बाय होम? जॉनसन के थ्रू, है ना। डॉक्टर जॉनसन यानी कि Samuel Johnson had used this as a derision. अगले पे आते हैं बच्चों, which of the following books was translated into English by Wycliffe? Wycliffe ने इनमें से कौन सी बुक को ट्रांसलेट किया था? Alliterative verses, Bible, a king and no king या बच्चों गॉर्बोटक। अच्छा हाँ, पीडीएफ में नहीं दिए हैं क्योंकि रीना मेरा ये मानना है कि आप क्वेश्चंस इसी से करें बेटा, पीडीएफ से सिर्फ उनको देखें और यहां पे उनके एक्सप्लेनेशन देखें। जी good evening Divya, very good evening. बिल्कुल सही है बच्चों, इट इज बाइबल। मैं आपको बता दूं बाइबल जो ओरिजिनली लिखी गई थी that was written Hebrew. किसमें लिखी गई थी बच्चों? Hebrew. Then it came into Latin, then it came into French, then it came into English. समझ रहे हैं? और अगर हम वाइक्लिफ की बात करें तो बच्चों वाइक्लिफ मिडलैंड डायलेक्ट में है, इन विच मिडलैंड डायलेक्ट, जो कि English का ही एक रूप था, डायलेक्ट था पहले मिडल एजेस में। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, the hundred year war was fought between, hundred year war अगर मैं कहूं बच्चों तो 1347 से लेके 1453, अराउंड 1453 तक चलता है। तो ये किस किस के बीच में था हंड्रेड ईयर वॉर? इंग्लैंड के और किसके बीच में? जर्मनी, स्पेन, इटली या फ्रांस। 100% बहुत अच्छे बच्चों, इंग्लैंड एंड फ्रांस के बीच में। अच्छा ये बताओ हंड्रेड ईयर वार में जीता कौन था? Who was the winner? जीतने वाली पार्टी कौन सी थी बच्चों? <coughs> जी अनम, अनिरुद्ध, वीना, बहुत अच्छे, रीना, सीमा, सबिया, बहुत अच्छे बच्चों। तो जीतने वाली पार्टी कौन सी थी इनमें? फ्रांस। फ्रांस जीतने वाली पार्टी थी, क्या कह रहे हो आप लोग? England, it was England which, which became the winner. England जीतता है बच्चों, है ना, याद रखेंगे। अगला देखें, O wild west wind, O wild west wind is an example of, ये किसका एग्जाम्पल है? पर्सोनिफिकेशन का, सिमिली का, ऑक्सीमोरॉन का, है ना, या बच्चों एपोस्ट्रोफी का।
टीडीटी के लिए इंडियन राइटर्स भी जरूरी हैं। मतलब इस तरह के क्वेश्चंस बेटा बन सकते हैं क्योंकि आए हुए क्वेश्चंस हैं। डी बिल्कुल सही है बच्चों, एपोस्ट्रोफी। मैं आपको बता दूं एपोस्ट्रोफी में हम बेसिकली एड्रेस करते हैं, A double D R E double address करते हैं, यानी कि आवाज देते हैं, किसी को संबोधित करते हैं। किस किस को? या तो किसी डेड को, या बच्चों किसी नॉन लिविंग को, है ना, नॉन लिविंग हो, डेड हो, या फिर जो एब्सेंट हो। इनमें से किसी को भी अगर हम कहेंगे तो ये जवाब नहीं आता, वी गेट नो आंसर, और यही इसकी ब्यूटी होती है, है ना, यही इफेक्ट पैदा करता है। तो यहाँ पे अगर हम, अ, वेस्ट विंड को कुछ कहेंगे, वेस्ट विंड जवाब थोड़ी देगी कि हाँ हाँ बताओ मुझे क्या कहना है, किधर को चलूं मैं, किधर को बहूं या नहीं, है ना। तो आंसर क्या बन गया आपका, एपोस्ट्रोफी। तो ये फिगर ऑफ स्पीच है, बाकी को आप जानते हैं। Nor cast one, nor cast one longing lingering look behind, the repetition of the sounds is called. देखो यहाँ पे क्या है, लॉन्गिंग लिंगरिंग लुक बिहाइंड, है ना, एल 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 का बच्चों क्या स्टार्टिंग में आ रहा है, तो ये क्या बनेगा? हाँ जी नीतू बारिश हो रही है और नीलम भी कह रही है बारिश है। सी आंसर एग्जैक्टली बच्चों, बहुत अच्छे, इट इज एलिट्रेशन, है ना। और अगर कहीं, और देखो ये किसका है, एलिट्रेशन आता है कि अगर हमारा रेपिटेशन हो बच्चों कॉन्सोनेंट की साउंड का, कॉन्सोनेंट साउंड, कॉन्सोनेंट साउंड, और अगर साउंड हमारी वोवेल वाली हो, अगर वोवेल साउंड हो बच्चों, इसका रेपिटेशन हो बीच में, तो ये कहलाता है एसोनेंस। क्या सब बच्चों, अ, एक मिनट, हाँ एसोनेंस कहलाएगा, तो it would be called assonance, right बच्चों। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। एन ऑक्सीमोरॉन, ऑक्सीमोरॉन बच्चों होता क्या है ये पूछा गया है। Pairs contradictory words in order to express new और complex meanings, internal, uh, intentional exaggeration makes a comparison between stating that one thing is like another, या फिर डिस्क्राइब नॉन ह्यूमन थिंग्स। इसको देखेंगे बच्चों पर्सोनिफिकेशन है। लास्ट वाला क्या है आपका पर्सोनिफिकेशन, सेकंड वाला बच्चों क्या है सिमली, है ना, ये क्या है हाइपरबोल, एग्जेजरेशन जो होता है हाइपरबोल। पहले वाला क्या बन गया आपका ऑक्सीमोरॉन। जैसे मैं कह दूं she is the, she is the wisest fool, अगर बच्चों मैं वाइजेस्ट फूल कहता हूं तो फूल है तो वाइजेस्ट कैसे, वाइजेस्ट है तो फूल कैसे, करेक्ट आंसर हो गया, तो ए आंसर आपका जाएगा। In which work of the John Milton does the character Delilah, Delilah appear होती है, बताओ बच्चों। और वो उनकी ऑटोबायोग्राफिकल भी है कंटेंट इसमें, ऑटोबायोग्राफिकल है ना, तो बताइए बच्चों कौन सा वर्क है? D exactly it is Samson Against Ease, बहुत अच्छे, है ना। सैमसन अगेंस्ट में सैमसन जो है किसको दिखाता है बच्चों, ये दिखाता है मिल्टन को, क्योंकि ये भी एक तरह से ब्लाइंड है। और डेलिला किसको शो करती है, मैरी पावेल को, उनकी जो फर्स्ट वाइफ थी। करेक्ट बच्चों, बहुत अच्छे, वेरी नाइस।
Good, great, going on. Question number 14 बच्चों, in the opening invocation of the Paradise Lost, Oreb, Oreb जो है वो किसको रेफर करता है? ओरेब रेफर्स टू, मतलब मेरे कहने का ये है, स्टार्टिंग अगर हम देखेंगे 12 बुक्स में जो बच्चों फर्स्ट बुक में है और फर्स्ट बुक में सेटन से हम शुरू करते हैं, starting becomes from the Satan जो कि यहाँ पे एंटागोनिस्ट है। C exactly, it is Mount Horeb, it is Mount Horeb, Mount Paran something and Horeb करके इन दो का था, तो माउंट होरेट यहाँ पे आंसर दिया गया एग्जैक्टली। तो आंसर बच्चों क्या आ जाएगा आपका? सी। हाँ जी ठीक है, ठीक है, सी आंसर बनेगा बच्चों। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, in the state of his blindness, in the state of his blindness with whom Milton does not compare himself, मतलब वो अपने आप को ब्लाइंड थेमेसिस से करता है, ब्लाइंड मेंडेस से करता है, टायरेसिस एंड फिनियस से, या फिर बच्चों लिसिडेस, इनमें से किसमें से नहीं करता है? ये देखो लिखा है, इनमें से किससे अपने आप को कंपेयर नहीं करता है, नोट पे आपको फोकस करना है। डी एग्जैक्टली सबिया, इट वुड बी डी बच्चों, लिसिडेस से नहीं करता। याद आ रही है लिसिडेस किसके लिए लिखी थी? एडवर्ड किंग के लिए, जो उनको कहां पे मिलते हैं? कैम्ब्रिज में मिले थे, हिज फ्रेंड वाज देयर। कहां मिले थे बच्चों? कैम्ब्रिज। ये सारे क्वेश्चंस बनते हैं आपको, आपको याद रखने हैं जी। जी अखिलेश, अखिलेश बेटा इसी में से आप देख सकते हो, यही नोट्स हैं सारे जो आपको प्रोवाइड किए जा रहे हैं। Who is often called as the poetical son of the Spenser? Poetical son of Spenser बच्चों कौन कहलाता है? Who is the poetical son of Spenser, बताइए। और किसने कहा? ये भी मजेदार बात है, who said this? A exactly बच्चों, बहुत अच्छे सोना, अनिरुद्ध जी, Sabiya, Seema, Rajesh, exactly it is John Milton. अच्छा ये बताओ कहा किसने? Who said this? Ji Julie, good morning, good evening, Nishi A. और ये बच्चों स्टेटमेंट कहा किसने? जॉन ड्राइडन ने। Dryden, it was Dryden who said this, the poetical son of Spenser किसको बच्चों? जॉन मिल्टन को, है ना? करेक्ट बात है बच्चों। Okay, which of the following of mismatched, of mismatched with reference to John Milton's work, बताओ। ऑफ एजुकेशन 1644, एरियोपेगेटिका 1647, लिसिडेस 1637, पैराडाइज लॉस्ट 1667। तो कौन सा बच्चों इसमें? जी एकता कोई बात नहीं है, आंसर करो बेटा। जी अनिरुद्ध ए कह रहे हैं, सब यानी बी कहा है। ओके ओके ओके, ज्यादातर आंसर बी आ रहे हैं तो भाई बी मानना पड़ेगा। ये लिखी गई थी 1644 में, तो इट वाज रिटन इन 1644। 47 गलत है बच्चों, तो आंसर क्या आ गया आपका? Areopagitica, that was written on the freedom of press, freedom of press पे बेस्ड है, है ना बच्चों, बिल्कुल सही है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, which of the following is pastoral elegy, which of the following is a pastoral elegy? Elegy in country churchyard, memoriam, Lycidas या बच्चों डुइनो एलिजी।
हाँ जी बिल्कुल ठीक है सभी, करेक्ट हो गया। अनिरुद्ध सी कह रहे हैं okay okay good very good बच्चों, बिल्कुल ये सही बात है। Lycidas was an was a pastoral elegy, है ना। आगे बढ़ते हैं बच्चों। Milton's Paradise Regained takes its theme from, जो बच्चों पैराडाइज रीगेन्ड है जो कब आता है 1671 में, किसके साथ आता है बताओ? सैमसन एग्नेस्टीज के साथ। सैमसन एग्नेस्टीज, ये दोनों एक साथ आए थे। तो इसमें कहते हैं थीम कहां से ली इसने? हाँ जी बी आंसर किया अखिलेश, सीमा ने, बिल्कुल सही है बच्चों। Luke's gospel, Saint Luke's gospel से ये लिया गया है। तो आंसर आपका क्या जाएगा बच्चों? बी जाएगा। करेक्ट एवरीवन? तो this would be the answer B, Saint Luke's gospel. All right बच्चों, अगले क्वेश्चन पे आते हैं। वेरी गुड, सभी आंसर बहुत अच्छा कर रहे हैं। जीरो भी गुड इवनिंग, गुड इवनिंग बच्चों। Who remarked about his father, देखो किसने अपने फादर के, बाप के बारे में बोला, क्या बोला? My father destined me from my infancy to study polite literature which I embraced with such that from the twelve, 12 की एज से I hardly ever retired from my books before midnight, रात 12 बजे से पहले शायद ही मैं 12 की एज के बाद में कभी। ये किसने? मिल्टन। वेरी गुड बच्चों, इट वाज जॉन मिल्टन। यानी कि this kind of the discipline he had, और ये किसने उनके अंदर जगाया था? उनके फादर ने। तो हम आंसर क्या करेंगे बच्चों यहाँ पे? जॉन मिल्टन को। एग्जैक्टली करेक्ट बच्चों, बहुत अच्छे, वेरी गुड। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। Which of the following verse is not written by John Milton, कौन सा इनमें से जॉन मिल्टन का नहीं है बच्चों बताइए? Of education, Areopagitica, on Shakespeare, Alma और the progress of mind. D Sona, Julie बिल्कुल ठीक है, सीमा, सबिया वेरी गुड, राकेश, अरे वाह सभी बच्चों ने करेक्ट जवाब दे दिया। इट इज अल्मा और द प्रोग्रेस ऑफ माइंड। बाकी सारी बच्चों किसने लिखी है? हमारे जॉन मिल्टन ने। करेक्ट बच्चों। Which of the following works is not written by John Milton, इनमें से कौन सा जॉन मिल्टन का नहीं है? On his blindness, on the late massacre of Piedmont, या फिर और the on the morning of the Christ nativity. इसमें क्या आंसर आएगा? ज्योति ने डी आंसर दिया है, निशी ने डी आंसर दिया है, ओके, राजेश कह रहे हैं बी, डी, बिल्कुल बच्चों डी आंसर जाएगा। The passionate pilgrim, the passionate pilgrim बताओ किसने लिखी थी? Who had written passionate pilgrim? ये भी आंसर दें बच्चे सब लोग। Who had written passionate pilgrim, ये बच्चों लिखी किसने थी ये भी बताइए। शेक्सपियर, ओके ज्योति ने शेक्सपियर कहा है, बाकी बच्चे बताएं क्या आंसर होना चाहिए। जी बताइए।
बिल्कुल सही है बच्चों, it was written by Shakespeare. तो किसने लिखी थी? Basically it was written by Shakespeare, correct everyone? तो शेक्सपियर की जाएगी। हाँ जी, करेक्ट है। आगे बढ़ते हैं बच्चों और नेक्स्ट वर्क पे आते हैं इनके। Let us see the next work. Next work इनका आता है, which one of the following statements is true about Milton's sonnet on his blindness? Sonnet on his blindness पे कौन सी है बच्चों इनमें से बताओ? आपको ध्यान में देना है, ऑन हिज ब्लाइंडनेस में से कौन सा ट्रू है, यानी कि number 1 on his blindness precursor to, ये लिसिडस से पहले है, या कर्टल सोनेट है, या बच्चों, अ, Milton did not give the title sonnet, the title on his blindness is given by later anthologist. C बिल्कुल सही है बच्चों, सी आंसर बनेगा। ना तो ये कर्टल सोनेट है, ना ही बच्चों प्रिकर्सर है लिसिडेस की, बल्कि क्या है, Milton did not give the title, it was given by the anthologist, जो लेटर एंथोलॉजिस्ट है उन्होंने नाम दिया था। करेक्ट बच्चों। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट आता है हमारा, which of the following statements is incorrect with reference to John Milton. बताओ कौन सा इनकरेक्ट है, ये कह रहा है। जी Sakshi, why not, questions would be there. जी बच्चों बताइए आंसर 24 का। 1671 Milton issued last volume of the which compared Samson Against, बिल्कुल ठीक है। Paradise Regained is, Paradise Regained is be, uh, brief and poorer than Paradise. Samson in form of has unity time of place. C बच्चों exactly it would be the C कि Samson Against in the form has no unity of time place action, तो ये बच्चों है, ये गलत स्टेटमेंट जाएगा। तो आंसर आपका क्या बनेगा यहाँ पे, सी बनेगा। डन बच्चों, अगले क्वेश्चन पे आते हैं। How according to Milton in his own his blindness does one best serve God. भाई अगर आप लास्ट में देखें ऑन हिज ब्लाइंडनेस के, तो भी कहते हैं who does serve the best, कौन गॉड की सबसे बेस्ट सर्व करता है, by returning to child, by submitting to his will quietly, या फिर बाय एक्सचेंजिंग डे लेबर, या फिर बच्चों by hiding one's innate talent. B बिल्कुल सही है बच्चों, बी जाएगा, by submitting to his will quietly, है ना, जो भी भगवान चाहता है, है ना, वहां पे लिखा है, अ, यॉक, यानी कि whoever come under the yoke, यानी कि अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को यॉक की तरह से पूरी निभाता है, वही पर्सन आगे बढ़ता है, वही उनके बेस्ट सर्व करता है। तो आंसर आपका क्या जाएगा यहाँ पे, बी से। Milton's first work is written in ode form, तो बचाओ बच्चे कौन सी है ओड फॉर्म, मतलब फर्स्ट जो लिखा गया था ओड फॉर्म में, पैराडाइज लोस्ट है, on the morning of Christ nativity, Samson against या बच्चों डिफेंसियो।
बी, ओके ओके प्रीति बिल्कुल ठीक है, ज्योति करेक्ट बात है, सीमा, राजेश, विमल वेरी गुड बच्चों, it is on the morning of Christ nativity. Answer आपका क्या बनेगा बच्चों यहाँ पे? बी बनेगा जी, करेक्ट हो गया, बहुत अच्छे बच्चों। Question number next, John Milton's Lycidas and Matthew Arnold's Thyrsis. ध्यान रखना है मैथ्यू आर्नोल्ड ने किस पे लिखी थी? आर्थर क्लॉग पे, याद आ गई बच्चों। जबकि इन्होंने किस पे लिखी थी लिसिडेस? किस पे लिखी थी? एडवर्ड किंग पे। तो ये काहे के एग्जाम्पल हैं? एलिजी के, आइडल के, सेटायर या पेस्टोरल एलिजी। बिल्कुल सही बच्चों जा रहे हैं बच्चों। देखो अब ध्यान से देखो, यहाँ पे कुछ बच्चों ने एलिजी कर दिया है, आपने नीचे नहीं गए, पेस्टोरल एलिजी, एलिजी और पेस्टोरल एलिजी दोनों में डिफरेंस होता है। एलिजी खाली एलिजी है, ये पेस्टर बैकग्राउंड में लिखी गई, तो आंसर बच्चों क्या बनेगा आपका? डी। एम आई राइट और नॉट? तो आंसर आपका डी होगा। तो बहुत ध्यान से देखेंगे, अगर आप इतनी सी भी गलती कर देते हैं तो समझो यानी कि आप डी आंसर तक गए नहीं, यहाँ पे आपने राइट मार के अपना एक नंबर जोड़ लिया है। और जानते हो बच्चों इसके अकॉर्डिंग आपका, अ, सिक्स या सेवंथ में कितना, रात को आके स्कोर सेवंथ को जोड़ोगे आप तो स्कोर बनेगा बच्चों आपका 124 बाई 125, है ना, आपने साइन भी कर देंगे। लेकिन जब आप इसे की से मिलाएँगे, की भी 4 दिन बाद आ जाएगी, बल्कि 2 दिन बाद आ जाएगी इस बार, याद रखना, तो आपको पता चलेगा कि हम क्या करके आए हैं, है ना, ध्यान रखना है सब बच्चों को। हाँ, प्रैक्टिस के लिए बेटा आप कोई से भी ले सकते हैं, आप सबसे बढ़िया तो रहेगी आप घटना चक्र की ले लें, है ना, बाकी आप यूथ पब्लिकेशन की ले सकते हैं। Metonymy is used in which of the following sentence from Macbeth. Macbeth से सेंटेंस में मेटोनिमी, मेटोनिमी बच्चों होती क्या है ये भी बताइए। <laughs> हाँ बिल्कुल सही है, इसको ध्यान रखना है जी। बच्चों बताइए मेटोनिमी किसमें यूज की गई है? मेटोनिमी का basically means of change of word, change of word, word का चेंज करना मतलब वर्ड का दूसरा मीनिंग रखना। तो देखो एंड येट वुड स्ट्रांगली विन है, नहीं बनेगा। I drink to the general, second वाले में बच्चों आएगा I drink to the general joy o the whole table, correct बात है कि नहीं? तो इसमें अगर हम देखेंगे चेंज ऑफ वर्ड बन रहा है यहाँ पे बेसिकली जनरल जॉय के लिए। हाँ जी, सब्स्टिट्यूट के तौर पे एग्जैक्टली हम वर्ड यूज करते हैं। जैसे हम बुके को यूज कर ले तो हमें पता चलता है बुके है तो इसमें फ्लावर्स होंगे। अगले क्वेश्चन पे बच्चों आते हैं, find out an appropriate figure of speech in the following lines. ये लाइंस है बच्चों, L I N E S. He watches from, from his mountain walls and like a thunderbolt he falls. तो देखो यहाँ पे सबसे बड़ी चीज क्या आ गई बच्चों, लाइक आ गई है, कंपैरिजन हो रही है। क्या किस पे जाएँगे? एग्जैक्टली, बहुत अच्छे, सिमली पे जाएँगे। तो बच्चों यहाँ पे सिमली बनेगा, एज आ जाए चाहे वहाँ पे लाइक आ जाए, इसका मीन सिमली से जाता है। बहुत अच्छे बच्चे, सभी बच्चे बढ़िया कर रहे हैं आंसर। क्वेश्चन नंबर 30 पे जाते हैं बच्चों, और 30 कहता है in the twelfth night Malvolio reads aloud while alone Maria's forged letter, he is utterly ignore actually engage in some kinks of dialogue with him. This gives rise to, ये किसको, अ, राइज देता है? मतलब ट्वेल्थ नाइट में मालवोलियो जब पढ़ता है, अ, मारिया के लेटर को, याद आ रहा है आपको मारिया का लेटर किसके, ओली, अ, कौन थी वहां पे जो लड़की थी, वियोला समथिंग करके, ओलिविया, ओलिविया के नाम से लिख देते हैं। हाँ, तो ये खुश खुशी खुशी में उसको पढ़ता रहता है। ये बच्चे किसको शिका-, दिखाता है? सी, ड्रामेटिक आयरनी। ओके ठीक है, बाकी बच्चे बताएं, बाकी बच्चे भी बताएं। एग्जैक्टली बच्चों इट इज ड्रामेटिक आयरनी। हाँ वियोला करेक्ट बात है। तो ये बच्चों ड्रामेटिक आयरनी है वहां पे। डन, आंसर हमारा क्या आ जाएगा? C. Identify the poet and the poem. क्या है बच्चों? Our birth is but a sleep and forgetting, बहुत इंपॉर्टेंट है। हमारा बर्थ क्या है? सोना और फिर भूल जाना, यही हमारा हर जन्म में होता है। The soul that rises with our life star hath head elsewhere its setting. तो बताओ बच्चों कहां पे आएगा आंसर, क्या बनेगा? वर्ड्सवर्थ टिंटन एबे या इमोर्टेलिटी ओड या बच्चों टेम्पेस्ट या फिर कुबला खां। एग्जैक्टली बच्चों इसका आंसर क्या आ जाएगा आपका? B for Bombay, Wordsworth ode on intimations of the immortality. समझ में आ गया सब बच्चों को? तो बी आंसर बनेगा बच्चों यहाँ पे, करेक्ट आंसर है। हाँ जी करेक्ट हो गया साक्षी, बिल्कुल। Little we see in nature that is ours, very good. मतलब हम नेचर में ज-, अपना जो कुछ है सब कुछ वो देखते ही नहीं है, तो लिटिल बहुत थोड़ा सा, मतलब ना के बराबर। लिटिल का मतलब है नेगेटिव, यानी कि nothing we see in nature that is ours, जो हमारा है, है ना। बारिश को नहीं एंजॉय करते, इसको नहीं एंजॉय करते। डी आंसर दे दिया सब बच्चों ने, बिल्कुल सही है। The world is too much with us, again कौन है यहाँ पे? वर्ड्सवर्थ, तो इट इज विलियम वर्ड्सवर्थ बच्चों। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, which out the following is not a poem by Wordsworth, कौन सी नहीं है बच्चों? London 1802, strange fates of the passion have I known, the solitary reaper या फिर बच्चों लंदन, अ सॉर्डेड वून। एग्जैक्टली तो बच्चों क्या बनेगा इसमें से? लंदन। ओके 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 जी निशी, बफरिंग की प्रॉब्लम बेटा नहीं है। डी आंसर जाएगा। लंदन किसने लिखी ये भी बताओ बच्चों, who had written London, who had written London, London लिखी किसने थी? शैली ने आपने कहा है। ओके ओके, और बच्चे बताएं लंदन किसने लिखी? <laughs> ओके, इसमें तो बहुत सारे आंसर दे दिए आप बच्चों ने, आप लोगों ने बहुत सारे आंसर दे दिए हैं कि इसमें लंदन किसने लिखी थी। Blake, it was William Blake, बिल्कुल सही है बच्चों, पहले भी इस क्वेश्चन को हम देख चुके हैं। It was William Blake had written London. समझ में आ गया सब बच्चों को? आगे बढ़ते हैं। हाँ जी, ये ब्लेक है। वर्ड्सवर्थ द बॉर्डर्स, देखो बच्चों बार बार क्वेश्चन आ रहा है, बॉर्डर्स जो है वो क्या है, किस कैटेगरी में? Prose, tragedy, epic, verse tragedy या बच्चों ओड है?
टू मिल्टन, वो अलग हो गया। बी आंसर कह रहे हैं आप, एपिक कह रहे हैं, ओके सी भी कह रहे हैं, अनम ने सी कहा है। बच्चों इसका आंसर है सी, वर्स ट्रेजेडी, है ना, आपने इसको पहले भी किया था, ये वर्स ट्रेजेडी है। हाँ बिल्कुल सही है विमल, करेक्ट बात हो गया। नीलम, सोना, बहुत अच्छे। और बच्चों मैं आपको बता दूं ये एक पोएटिक प्ले है। ये कैसा प्ले है? पोएटिक प्ले। और this was the only play by Wordsworth, Wordsworth का ओनली प्ले है, इसके अलावा उन्होंने कुछ भी नहीं लिखा। In William Wordsworth the solitary reaper, solitary reaper, the solitary highland lass, lass का मीन्स है बच्चों गर्ल से, लास का मीन्स किससे है? गर्ल से। ये कहां से है? आयरलैंड से, स्कॉटलैंड से, अरेबियन सैंड से, या बच्चों none of the above. B answer कर दिया अनिरुद्ध ने। ओके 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 प्रीति बिल्कुल सही है बच्चों, Preeti, Sona, Anirudh, it is from a girl from the Scotland. From which poem of the Wordsworth our birth is but a sleep, ये अगेन बच्चों आया है हमारा, तो आंसर इसमें क्या बनेगा? ए, इसको स्किप कर देते हैं। Which form, which form of the poetry is the poem the solitary reaper, ये बच्चों आपको बताना है। ये जो सॉलिटरी रीपर है बेसिकली क्या ली गई है, कैसे ली गई है? डी आंसर कह रही है निशी, ओके ठीक है ठीक है। लिरिक, तो बच्चों बताओ लिरिक है, बैलेड है, क्या है? अच्छा मैं आपको बता देता हूं, वैसे ये सॉलिटरी पे इसको चेक कर लेंगे सब बच्चे। बेसिकली ये लिरिकल बैलेड है बच्चों, क्या है? लिरिकल बैलेड। तो ये लिरिकल बैलेड है, ये आपको ध्यान रखना है, है ना बच्चों। It is a lyrical ballad. तो आंसर अगर मैं आपको बता दूं, एक बार बोर्ड ने इसको लिरिक माना है, लिरिक ज्यादा माना है, है ना, इसको बैलेड भी कुछ जगहों पे माना गया, बट इट इज लिरिक, ये याद रखेंगे सब बच्चे। तो वैसे इसको देखेंगे तो ये लिरिकल बैलेड है, बट ये कंफ्यूजन में है क्योंकि एक बार उन्होंने लिरिक माना है, एक बार 2005 के अराउंड आई थिंक इन्होंने लिरिक माना और फिर बाद में बैलेड माना है आंसर बोर्ड ने, यूपी वाले की मैं बात कर रहा हूं, बोथ है, बिल्कुल अनिरुद्ध, ये थे बोथ है। लंदन टू डॉक्टर जॉनसन का वर्क है, लंदन जॉनसन का वर्क है, चलो इसको चेक कर लेना जूली, इसको चेक करके फिर देख लेंगे। वैसे जहां तक मुझे पता है ये, uh, was written by him. In his work of the Wordsworth does the line still sad music of humanity occur? बताइए बच्चों ये कहां पे आती है? Still sad music of humanity occur, ये वर्ड्सवर्थ की किस पोएम में है? टिंटर्न एबे, रेक्लूज, इमॉर्टलिटी ओड या बच्चों द प्रिल्यूड। ए आंसर, हाँ जी बिल्कुल सही है ज्योति, प्रीति, अनिरुद्ध करेक्ट हो गया जी, अनम, दीपा, हिना, सोना, ये बच्चों टिंटर्न एबे है। देखो कितना बढ़िया है, still sad music of humanity occur कहां पे होता है? टिंटर्न एबे पे, है ना बच्चों, याद रखेंगे, करेक्ट बात है। In which poem of the Wordsworth, हम सेकंड लास्ट क्वेश्चन पे पहुंच चुके हैं बच्चों। In which poem of Wordsworth does the line occur our birth is but a sleep, ये तो बता ही दो फिर, अब ये फिर पूछ लिया गया है तो बच्चों बताओ कितना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यानी जा रहा है, इसका मतलब ये आपके टीजीटी पे आने वाला है ऑन सेवंथ, ये आपका अपीयर होने वाला है। डी बिल्कुल सही है बच्चों, इमॉर्टेलिटी ओड। और आज का लास्ट क्वेश्चन बच्चों रहा आपका ये, For whom did William Wordsworth speak in his famous line thy soul was like a star and dwelt apart? ये तो आंसर कर देंगे सब बच्चे जहां तक मुझे लग रहा है। और बच्चे किसमें है? टू मिल्टन, टू मिल्टन, या बच्चों इसी को कहते हैं हम लंदन 1802, लंदन 1802। इन पो-, इस पोएम में डी आंसर दिया है, सी आंसर दिया है कुछ बच्चों ने। तो बच्चों ये सी आंसर है, जॉन मिल्टन, जॉन मिल्टन को वो कहते हैं। विलियम वर्ड्सवर्थ किसको कहते हैं? जॉन मिल्टन को। O Milton thou shouldst be living at this hour, ये लाइन वहां पे आती है, है ना। O Milton, O Milton thou shouldst be living at this hour, याद आ रही है आपको? Thou shouldst be living at this hour, at this hour, right बच्चों। तो इसको ध्यान रखेंगे। तो आज बच्चों हमने England hat hath need of you, बिल्कुल सही है अनिरुद्ध। तो बच्चों आज इस वर्क को करते हैं, आज हमने इतना वर्क किया जी, गुड, वेरी गुड ज्योति। बस ऐसे ही तैयार हो जाएगा बच्चों, अभी टाइम है, सब बच्चे अभी भी फोकस कर लें, काम हो जाएगा आपका। तो आज इतना वर्क करते हैं बच्चों, इसको लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, है ना। और मिलते हैं कल, फिर मिलते हैं एक नई सीरीज के साथ में। तब तक के लिए बच्चों thank you so much, have a great time.